बच्चे स्कूल जाते हैं पढ़ने के लिए, सीखने के लिए। क्लास में अलग-अलग टीचर्स आते हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाते हैं, समझाते हैं, सिखाते हैं। तो क्लासरूम में इस तरह से जब बच्चे अलग-अलग सब्जेक्ट को सीखते हैं, अलग-अलग टीचर्स उनको पढ़ाते हैं, तो इस तरह की जो एक्टिविटीज होती है क्लास में, इसको कहते हैं करिकुलर एक्टिविटीज, पाठ्य क्रियाएँ। लेकिन स्कूल में करिकुलर एक्टिविटीज के अलावा और भी बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं, जैसे आर्ट हो गया, ड्राइंग हो गया, म्यूजिक हो गया, स्पोर्ट्स हो गया। तो करिकुलर के साथ साथ, स्टडी के साथ साथ चलने वाली इन एक्टिविटीज को कहते हैं को करिकुलर एक्टिविटीज, पाठ्य सहगामी क्रियाएँ, और इसको शॉर्ट में बोलते हैं CCA. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीचिंग ऑफ Social Science में co-curricular activities की बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम field trip की बात करेंगे और bulletinboard की बात करेंगे, और इसके बाद इसका जो पार्ट टू होगा उसमें हम बात करेंगे सोशल साइंस क्लब की बात करेंगे। तो सबसे पहले वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और इसमें हम जानेंगे cocurricular activities क्या होती है, और फिर हम बात करेंगे field trip की और bulletinboard की। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें cocurricular activities की, तो अभी तक आप समझ गए होंगे कि co-curricular activities क्या-क्या होती है। So co-curricular activities have an important place in the modern education system. कि आधुनिक शिक्षा की अगर हम बात करें तो यहाँ पे CCA, co-curricular activities या पाठ्य सहगामी क्रियाओं का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। आजकल आप स्कूल में जाके देखो तो पढ़ाई जो है, स्टडी जो है एक पार्ट है स्कूल का, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं। म्यूजिक है, डांस है, ड्राइंग है, स्पोर्ट्स है, ताकि जो बच्चे की क्रिएटिविटी है, जो बच्चों का टैलेंट है, निकल कर सामने आए। तो स्कूल में स्टडी के अलावा और बाकी जो एक्टिविटीज हो रही हैं, जो उसके साथ साथ चल रही हैं, उनको हम कहते हैं cocurricular activities या पाठ्य सहगामी क्रियाएँ। ठीक है, तो इसमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज, जैसे हमने बात की, स्पोर्ट्स है, म्यूजिक है, आर्ट है, एक्टिंग है, इस सारी एक्टिविटीज जो पढ़ाई के साथ चल रही हैं, इसको हम कहते हैं cocurricular activities या पाठ्य सहगामी क्रियाएँ। The academic subject taught in the school make only the cognitive development of the student possible. कि जो भी बच्चे क्लास में अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, इससे बच्चों को क्या हो रहा है, ज्ञानात्मक विकास, जो उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो हो रहा है। लेकिन स्पोर्ट्स की अगर हम बात करें, cocurricular activities की बात करें, चाहे म्यूजिक है, डांस है, आर्ट्स है, इस तरह की एक्टिविटीज से बच्चों का ना केवल कॉग्निटिव डेवलपमेंट बल्कि physical development, mental development, moral development, social development, ये सारी चीजें हो रही है। तो बच्चों के होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए, ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए, संपूर्ण विकास के लिए cocurricular activities बहुत जरूरी है। और इससे ना केवल बच्चे साथ मिलकर सीखते हैं, उनमें डेमोक्रेटिक वैल्यूज डेवलप होती है, बल्कि बच्चों का, बच्चों को स्कूल में आना अच्छा लगता है, क्योंकि ये सारी एक्टिविटीज है, बच्चों को ये चीजें अच्छी लगती हैं और कहीं ना कहीं, इन एक्टिविटीज़ को करते करते सीखते सीखते बच्चे क्या होते हैं कि उनका जो स्किल है डेवलप होने लगता है और उनकी जो क्रिएटिविटी है, उनका जो टैलेंट है निकल कर सामने आता है। देखिए, हर बच्चा पढ़ने में अच्छा हो ये पॉसिबल नहीं, लेकिन हर बच्चा कोई ना कोई एक फील्ड होती है जिसमें वो अच्छा होता है। तो कैसे पता चलेगा? तो जो अलग अलग एक्टिविटीज है बच्चा करता है, सीखता है, देखता है, फिर बच्चों को पता चलता है कि नहीं यार मैं पढ़ने में अच्छा हूँ, मेरा Social Science जो है सब्जेक्ट है, मैथ्स है, मेरा बहुत अच्छा है। कोई कहेगा कि नहीं यार मैं म्यूजिक में बहुत अच्छा हूँ, मेरी आवाज़ बहुत अच्छी है, मैं बहुत अच्छा गा लेता हूँ, तो क्यों ना मुझे इस एरिया में करियर बनाऊँ। कोई कहता नहीं मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी है, कोई कहता मेरी स्केच बहुत अच्छी है, कोई कहता है मैं बहुत अच्छा डांस करता हूँ, कोई कहता है कि नहीं मैं क्रिकेट में अच्छा हूँ, कोई कहता है मैं कबड्डी में बहुत अच्छा हूँ। तो इस तरह से को करिकुलर जो एक्टिविटीज है, इससे जो बच्चों का जो टैलेंट है बाहर आता है और बच्चों को भी पता चलता है कि यार वो किस फील्ड में, किस किस एरिया में वो बेहतर कर सकते हैं। तो इसलिए बच्चों के ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए cocurricularactivities है बहुत जरूरी होती है। और इससे एक फायदा है कि क्लासरूम में जो बच्चा पढ़ रहा है, स्टडी कर रहा है, उससे जो स्ट्रेस होता है, स्टडी का जो बोझ है, कहीं ना कहीं co-curricularactivities से वो जो स्ट्रेस है कम होता है। Through CCA, the student is able to bring his talent in front of everyone. कि पाठ्य सहगामी क्रियाओं के माध्यम से विद्यार्थी जो है अपनी प्रतिभा को सभी के सामने ला पाता है। अब हम बात करते हैं importance of co curricular activities. Helpful in physical development के बच्चों के शारीरिक विकास में सहायक है, उनके मानसिक विकास में सहायक है। Helpful in the development of democratic values की इससे क्या है कि बच्चों में प्रजातांत्रिक मूल्य है, डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज हैं डेवलप होते हैं, बच्चे साथ मिलते हैं, साथ मिलकर काम करते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं। तो इससे क्या है कि जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज हैं बच्चों में डेवलप होते हैं। Helpful in the development of leadership ability, अक्सर इस तरह की एक्टिविटीज होती है, cocurricularactivities होती है, बच्चों का ग्रुप बनता है और उनमें से कुछ बच्चे हैं अपने ग्रुप को लीड करते हैं। तो इससे क्या होता है कि उनकी जो नेतृत्व क्षमता है, जो लीडरशिप जो क्वालिटी है वो डेवलप होती है। हेल्पफुल इन मोरल डेवलपमेंट की बच्चों का नैतिक विकास होता है, बच्चे साथ मिलकर आ, काम करना सीखते हैं, साथ मिलकर एक दूसरे के साथ एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं, एक दूसरे का सम्मान करते हैं, अपने आप को एक टीम समझते हैं। तो इससे क्या है कि बच्चों में जो नैतिक विकास है होता है। Helpful in the proper use of power की जो बच्चों का जो उनमें जो एनर्जी है उसका एक सही जगह यूज होता है इन एक्टिविटीज की वजह से। Helpful in the develop developing sense of belonging कि इससे क्या है कि बच्चों में जो अपनत्व की जो भावना है उसका विकास होता है। हेल्पफुल इन हेल्दी रिक्रिएशन के स्वस्थ मनोरंजन में सहायक की एक गेम, ये जो एक्टिविटीज है cocurricularactivities ना केवल बच्चों के टैलेंट जो है उसको निखार कर सामने लाती है, बल्कि ये बच्चों का मनोरंजन करती है, उनका जो स्ट्रेस है उसको खत्म करती है।
हेल्पफुल इन स्टेबलाइजिंग डिसिप्लिन की इससे क्या है कि बच्चों में अनुशासन जो है स्थापित होता है। देखिए cocurricularactivities जो है, चाहे म्यूजिक है, डांस है, स्पोर्ट्स है, इसका एक बहुत अच्छा फायदा है कि इससे क्या है कि बच्चा जो है उसमें एक डिसिप्लिन डेवलप होता है, बच्चे में अनुशासन आता है। हेल्पफुल इन कल्चरल डेवलपमेंट की अलग-अलग जब हम म्यूजिक की बात करते हैं, डांस की बात करते हैं, स्पोर्ट्स की बात करते हैं, ठीक है, तो जो हमारा जो बच्चे जो हैं अलग-अलग जो कल्चर है उससे फैमिलियर होते हैं, उनके बारे में बच्चों को पता चलता है। तो इससे क्या होता है कि बच्चों का कल्चरल डेवलपमेंट भी होता है। हेल्पफुल इन प्रोफेशनल डेवलपमेंट, व्यावसायिक विकास में सहायक। मान लो आपको किसी बच्चे को स्पोर्ट्स बहुत पसंद है, कबड्डी बहुत पसंद है, बच्चा कबड्डी स्कूल लेवल पे खेलते खेलते आगे जाके कबड्डी का प्लेयर बन जाता है। किसी को आर्ट बहुत अच्छी लगती है, आर्ट सीखते सीखते आगे चलकर आर्टिस्ट बन जाता है, ठीक है। कोई डांस किसी का बहुत अच्छा है, डांस करते करते डांसर बन जाता है। तो ये बच्चे का जो प्रोफेशनल डेवलपमेंट है उसमें भी हेल्प करता है। और इसके अलावा इससे बच्चों का सोशल डेवलपमेंट भी होता है, क्योंकि बच्चा स्कूल एक मिनिएचर ऑफ सोसाइटी है, बच्चे अलग-अलग कल्चर से आते हैं, अलग-अलग कम्युनिटी से आते हैं, साथ मिलकर एक्टिविटी करते हैं, साथ मिलकर काम करते हैं। तो इससे क्या है कि बच्चों में जो सोशल डेवलपमेंट होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस वीडियो में जो हम दो cocurricularactivities की बात करेंगे, एक field trip की बात करेंगे जिसको excursion भी बोलते हैं, और दूसरा हम बात करेंगे bulletinboard, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें field trip की, तो field trip नाम से ही आपको पता है, आप स्कूल में होंगे, आप जब कॉलेज में गए होंगे ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन टाइम में या अभी भी, तो क्या होता है कि अक्सर स्कूल वाले आपको घुमाने के लिए या तो आपको जिस स्टेट में आप रहते हैं, आप दिल्ली से हैं, आप यूपी से हैं, तो विद इन स्टेट या किसी दूसरे स्टेट में ले जाते हैं, ठीक है। तो देखिए इस field trip का, इस excursion का क्या फायदा है। कई बार socialscience की क्लासरूम में टीचर आपको अलग-अलग सब्जेक्ट, चाहे हिस्ट्री की बात करें, चाहे geography की बात करें, चाहे हम पॉलिटिकल साइंस की बात करते हैं, ठीक है, तो अलग-अलग सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाता है, लेकिन हर चीज, हर चीज सिर्फ बताकर बच्चों को समझाई जा सके पॉसिबल नहीं है। तो इस तरह से जो field trip होता है, field trip के थ्रू आप पहाड़ों में जाते हैं तो आपको एक्चुअल में पता चलता है यार पहाड़ कैसे होते हैं, पहाड़ों पे बर्फ गिरती है तो बर्फ कैसी होती है। आप आ, समुद्री एरिया में जाते हैं, ओशन देखते हैं तो पता चलता है यार एक्चुअल में समंदर क्या है। आप आ, जो हिल स्टेशन है आप वहां पर जाते हैं, आप पार्लियामेंट में जाते हैं तो आपको एक्चुअल में पता चलता है कि यार पार्लियामेंट क्या है। तो इससे क्या है, field trip में आप अलग-अलग जगह जाते हैं, आप अलग-अलग मॉन्यूमेंट पे जाते हैं, देखते हैं, तो इससे आपको सच में पता चलता है कि यार ऐसा अच्छा ताजमहल ऐसा है, कुतुब मीनार ऐसा है, लाल किला ऐसा है। तो इससे क्या फायदा है कि आपको रियल लाइफ एक्सपीरियंस मिल रहा है।
क्लास में सुनना अलग है और अपनी आँखों से जाके देखना अलग है और उससे देखने का अलग मजा है। और जब आप रियल ऑब्जेक्ट को बिल्कुल सामने से जाके देखते हैं ना, तो वो मेमोरी बिल्कुल लाइफ टाइम के लिए आपके दिमाग में एक तरह से कैप्चर हो जाती है और आप उसको ना केवल देखते हैं बल्कि और भी लोग जो उस चीज़ को नहीं जानते, किसी और ने ताजमहल नहीं देखा है लेकिन आपने देखा है, तो आप उनको बहुत अच्छे से बता सकते हो। कोई पहाड़ों में नहीं गया, किसी ने बर्फ नहीं देखी, लेकिन जब आप अपनी आँखों से देखते हो तो दूसरों को बता सकते हो, समझा सकते हो। तो जो ये रियल लाइफ एक्सपीरियंस होता है ना, ये हमेशा के लिए हमें याद रहता है, इसको हम कभी नहीं भूलते। सो uh, बहुत से ऐसे विषय हैं, सब्जेक्ट हैं जिसका कक्षा में जो टीचर है आपको पूरी तरीके से नहीं समझा सकता, नहीं बता सकता, ठीक है। आपको तभी पता चलेगा, तभी आप उस चीज़ को जानोगे जब आप खुद से जाकर उसको अपनी आँखों से देखोगे। तो इसलिए ये field trip कराई जाती है, चाहे हिस्टोरिकल प्लेस है, चाहे जियोग्राफिकल है, चाहे कल्चरल है, इंडस्ट्रियल, साइंटिफिक, इस तरह से अलग-अलग जगहों पे आपको ले जाया जाता है और आपको ये विजिट करवाई जाती है ताकि आप रियल लाइफ एक्सपीरियंस लो और चीज़ों को आप जान सको, आप समझ सको। तो अब क्वेश्चन आता है कि इस तरह के जो field trip है इसकी प्लानिंग या ऑर्गेनाइजेशन कैसे किया जाए, तो इसके लिए क्या जरूरी है। सबसे पहले आप before going on a excursion it should be fully plan, कि जाने से पहले पहले पूरी योजना बनानी चाहिए, पूरी प्लानिंग करनी चाहिए और ऐसी जगहों को चूज करना चाहिए जिसकी अपनी एजुकेशनल इंपॉर्टेंस हो, कि जहाँ पे आपको कुछ सीखने को मिले। चाहे आप हिली एरिया में जाओ, चाहे आप कोस्टल एरिया में जाओ, चाहे आप फॉरेस्ट एरिया में जाओ, ठीक है, ऐसी जगह आप जाओ जहाँ से आपको कुछ सीखने को मिले, कुछ जानने को मिले, ठीक है। फिर नेक्स्ट है the teacher should have complete knowledge of the place to be visited, कि ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पे वही टीचर को भी पूरा पता हो, अगर ना पता हो तो फिर टीचर को पहले उसके बारे में पूरी सर्च करनी चाहिए, जो डिटेल है उसको लेना चाहिए और उसके बारे में टीचर को पूरा पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है the excursion should be organise in a democratic way. Democratic way का मतलब है कि जब इस तरह के प्लेस डिसाइड किया जा रहा हो ना, तो uh, सिर्फ टीचर का अपना डिसीजन नहीं होना चाहिए, क्लास में जाए बच्चों से बात करे, बच्चों को ऑप्शन दे कि देखिए ये ये जगह है, बताइए हम किन जगहों पे जाएँ। तो एक डेमोक्रेटिक होना चाहिए, बच्चों की भी जो उनकी भी बात सुननी चाहिए और बच्चों को अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए, उनको ऑप्शन दिया जाना चाहिए कि अच्छा है बताओ इन जगहों में से हम किन जगहों पे जाएँ। तो एक प्रॉपर जो है सभी की राय मशवरा सभी के साथ करके ही आपको जगह जो है सेलेक्ट करनी चाहिए। इसके अलावा अब मान लो जगह तो हमने सेलेक्ट कर ली, तो अब वहाँ पे जब जाएँगे तो कहाँ रहेंगे, कहाँ खाएँगे, क्या पिएंगे, तो इस सारी चीजें कैसे घूमेंगे, इन चीजों का पहले से प्रॉपर अरेंजमेंट करके रखना चाहिए। इसलिए ट्रेवल एजेंट जो है उनके थ्रू जाते हैं क्योंकि वो पूरी प्लानिंग पहले से करके ही रखते हैं। और एक और चीज़ है कि जाने से पहले जब आप जा रहे हो तो उससे पहले जितने भी क्लास में बच्चे हैं आप उनको अलग-अलग छोटे-छोटे ग्रुप में डिवाइड कर लो। छोटे-छोटे ग्रुप में डिवाइड करने से क्या होता है कि इससे आपको जो ग्रुप है उसको मैनेज करना थोड़ा सा इजी हो जाता है। आप मान लो फोर्टी स्टूडेंट है, फोर्टी स्टूडेंट को आपने फोर ग्रुप में डिवाइड कर लिया, ठीक है, या एट ग्रुप में डिवाइड कर लिया, तो अब आप फोर्टी पे आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। आपने मान लो पाँच छः ग्रुप बना दिए उसके, अब हर ग्रुप से एक इंचार्ज बना दो, उसी का काम है अपने ग्रुप को मैनेज करना, तो इससे आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। और उसके बाद everyone should make a proper budget for the excursion, कि आप जब बाहर जाओगे तो भाई आपका पैसा भी लगना है, खर्च होना है, तो उसके लिए हर किसी को अपना बजट बनाकर चलना चाहिए ताकि आप अपनी ट्रिप का पूरा आनंद ले सको। Discipline should be taken care of during the tour, कि भाई डिसिप्लिन में होना बहुत जरूरी है, बिखरना नहीं है, साथ चलना है, घूमना है, ठीक है, तो डिसिप्लिन में रहना बहुत जरूरी है, इस चीज का ध्यान रखा जाना चाहिए। A complete record should be kept of all the expenses incurred in the tour, कि जितने भी एक्सपेंस हो रहे हैं उसका पूरा रिकॉर्ड रखा जाना चाहिए। और इसके बाद it should be evaluated after the visit, कि जब विजिट पूरा कंप्लीट हो जाए तो उसको, उसका एक इवेल्युएशन भी करना चाहिए कि विजिट कैसी रही, बच्चों ने क्या सीखा और क्या-क्या ठीक रहा और किन-किन चीज़ों में इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, ताकि फ्यूचर में इन गलतियों से हम सीखते हुए जब नेक्स्ट टाइम ट्रिप हो तो उसको और बेहतर तरीके से कर सकें। और लास्ट में बच्चों को ये भी करना चाहिए कि भाई जब वापस कॉलेज आ जाते हैं कि आपने जो भी आपका एक्सपीरियंस है उसको आप लिखो, ठीक है, जो भी एक्सपीरियंस है आप उसको आ, ये चाहे आप one pages, two pages, three pages आपको पूरा एक लिखकर आप उसको एक रिपोर्ट बनाओ। तो इस तरह से इसकी प्लानिंग और ऑर्गेनाइज field trip को हम कर सकते हैं। इसके बाद इसके एडवांटेजेस क्या हैं field trip के, तो इसको भी देख लेते हैं। The student get direct experience from the excursion, की इससे बच्चों को डायरेक्ट एक्सपीरियंस मिल रहा है। आप पहाड़ों में जा रहे हो, आप समुद्र के किनारे जा रहे हो, आप जंगलों में जा रहे हो, ठीक है, आप अपनी आँखों से झरनों को देख रहे हो, आप नदियों को देख रहे हो, तो इससे क्या है, आपको डायरेक्ट एक्सपीरियंस मिल रहा है। जो बात विद्यार्थी कक्षा में कभी नहीं सीख पाता वो इस तरह के excursion से सीख जाता है। अगर आप क्लास में बच्चों को जितना भी बता लो यार पहाड़ इतने ऊंचे होते हैं, झरने ऐसे होते हैं, वैसे होते हैं, सारा बता लो, लेकिन मुंह से बोलना अलग चीज है और जब अपनी आंखों से आप देखते हो तो उसका मजा अलग है।
Children get an opportunity to explore and research by visiting. इसे इस तरह के excursion से बच्चों में जो डिस्कवरी है, ठीक है, ये जो और जो हम बात करते हैं रिसर्च है, डिस्कवरी, ये सारी चीज़ें बच्चों को अवसर मिलता है, बच्चे अपनी आँखों से देखते हैं, चीज़ों को समझते हैं, ठीक है। तो इससे क्या है कि बच्चों में एक एक्सप्लोर करते हैं चीज़ों को, रिसर्च करते हैं, तो उनमें खोज और अनुसंधान का जो है बच्चों को अवसर मिलता है। In the excursion, children have to make various arrangement we develop leadership quality in them. कि इसके लिए देखो जाने से पहले जब हम बात कर रहे हैं कि बच्चों को अरेंजमेंट करना पड़ता है, अलग-अलग ग्रुप बनते हैं, ग्रुप के लीडर बनाए जाते हैं, तो इससे क्या है कि बच्चों में लीडरशिप क्वालिटीज भी डेवलप होती है। और इसके अलावा बच्चे जब अलग-अलग जगह जाते हैं, उसके जो ने-, नेचर है उसकी ब्यूटी को देखते हैं, तो इससे क्या है कि बच्चों में जो एस्थेटिक जो सेंस होता है, सौंदर्यात्मक जो भावना है वो भी विकसित होती है। उनको एक्चुअल में, अ, कश्मीर के बारे में क्लास में पढ़ाओ, बताओ और आप बच्चों को कश्मीर ले जाओ, तो वहाँ पे जो उनका जो एस्थेटिक जो सेंस है क्लास में तो डेवलप नहीं हो सकता ना, लेकिन जब बच्चा खुद ही कश्मीर में जाकर देखेगा तो वो जो उसका एस्थेटिक सेंस है वो डेवलप होगा, उसको पता चलेगा कि यार वास्तव में सुंदरता क्या है कश्मीर की। और इसके अलावा भ्रमण के द्वारा विद्यार्थी अलग-अलग संस्कृतियों से परिचित होते हैं। आप पहाड़ों में जा रहे हो, आप हिमाचल जा रहे हो, आप उत्तराखंड जा रहे हो, आप मध्य प्रदेश जा रहे हो, गुजरात जा रहे हो, राजस्थान जा रहे हो, अलग-अलग स्टेट में जा रहे हो, तो वहाँ के अलग-अलग जो कल्चर है आप उससे क्या होते हैं, आप उससे इंट्रोड्यूस होते हैं, आपको उनके बारे में पता चलता है कि रहन सहन कैसी है, भाषा कैसा है, तौर तरीका कैसा है। तो अलग-अलग जो कल्चर, कल्चर है आप उनके बारे में जानते हो, समझते हो, सीखते हो। अब हम bulletinboard की बात करते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा कि आपके क्लासरूम में या क्लासरूम के बाहर एक बड़ा सा बोर्ड होता है, ठीक है, उसमें अलग-अलग नोटिस होते हैं, जैसे नाम से पता चल रहा है bulletinboard, ठीक है, हिंदी में इसको आप बुलेटिन भी कह सकते हो, सूचना पट भी बोल सकते हो, तो नाम से पता चल रहा है। तो इसमें जो भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन होती है उसको पेस्ट किया जाता है। इसके अलावा बच्चों की जो क्रिएटिविटी होती है, बच्चों ने कुछ ड्राइंग बनाई है, कुछ ऐसा उनका, अ, अ, इनिशिएटिव है, ठीक है, कुछ क्रिएटिविटी है, उसको भी पेस्ट किया जाता है। तो ये बोर्ड अक्सर आपने देखे होंगे, आ, बड़े से बोर्ड होते हैं और इसको, आ, जो मिरर जो ग्लास है उससे इसको कवर किया जाता है या जाली लगाई जाती है, ठीक है, ताकि, आ, इसको किसी तरह से कोई नुकसान ना पहुँचा सके और आते जाते हुए हर कोई इसको देख सके, ठीक है। तो bulletinboard के द्वारा भी बच्चों का जो टैलेंट है, जो क्रिएटिविटी है, पूरे स्कूल के सामने उसको प्रेजेंट किया जा सकता है।
So the notice board या bulletin board in the school indicates the board place inside the classroom and outside the classroom, ठीक है, इन वरांडा की सूचना पर हम देखते हैं कि इस तरह से क्लास में बोर्ड लगाए जाते हैं, क्लास के बाहर भी ये बोर्ड लगाए जाते हैं। तो यहाँ पर इस बोर्ड पे हमें क्या देखने को मिलता है, various types of written and practical material are displayed on this for the student. कि यहाँ पे बहुत सारे जो पिक्टोरियल मटेरियल है, पिक्चर्स हैं, ठीक है, या रिटन मटेरियल है, हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो बच्चों को जो अलग अलग इंफॉर्मेशन है, जो सूचनाएँ हैं, इसके द्वारा बच्चों को प्रदान की जाती है। आप भी अक्सर जब किसी आप कॉलेज में आते हैं, स्कूल में आते हैं, तो एक ना एक बार आप नोटिस बोर्ड की तरफ जरूर देखते हैं और वहाँ पे कोई आपको इन्फॉर्मेशन अक्सर नई नई इन्फॉर्मेशन मिल जाती होगी। और स्कूल में है कि किसी बच्चे ने बहुत सुंदर ड्राइंग बनाई है या बहुत सुंदर कार्ड बनाया है तो उसको वहाँ पे डिस्प्ले के लिए लगा दिया। तो इससे क्या है कि बच्चा भी मोटिवेट होता है, यार देखिए मेरा जो वर्क है यहाँ पे लगाया है, तो बाकी बच्चे भी देखते हैं, तो बाकी बच्चे भी देखते हैं तो वो भी मोटिवेट होते हैं। और बहुत बार तो ये भी होता है ना कि कॉलेज में, स्कूल में बच्चों में अलग अलग ग्रुप का कॉम्पिटिशन होता है कि अलग अलग बोर्ड उनको दे दिए जाते हैं और उनको डेकोरेट करना होता है, तो अलग अलग ग्रुप बोर्ड को डेकोरेट करता है, तो इससे भी बच्चों की क्रिएटिविटी बाहर निकल के आती है कि कौन सा ग्रुप है जिसका बोर्ड ज्यादा अच्छा है। तो इस तरह के कॉम्पिटिशन्स भी होते हैं। तो इसकी अगर इंपॉर्टेंस की बात करें, और नोटिस बोर्ड या bulletin board is an important visual aid used in social science teaching की सूचना पर जो है सामाजिक विज्ञान शिक्षण में एक प्रयुक्त एक महत्वपूर्ण दृश्य साधन है। The information, subject matter and pictorial material displayed on the notice board attract the attention of the student की जो ये बोर्ड है इस पे अलग-अलग चाहे पिक्टोरियल मटेरियल है चाहे रिटर्न मटेरियल है, अलग-अलग चीजें यहाँ पे पेस्ट की जाती है, लगाई जाती है ताकि बच्चों का ध्यान जो है इस तरफ आकर्षित हो। It provides an opportunity to the student to showcase their creativity, uh, creative abilities की यह विद्यार्थियों की जो उनकी रचनात्मक है, ठीक है, जो उनकी योग्यताएँ हैं, जो उसको प्रदर्शन करने का क्या है, एक अवसर प्रदान करता है। This helps in making the classroom and school environment interesting and attractive कि इससे कक्षा तथा विद्यालय के जो वातावरण है उसको रुचिकर और आकर्षक बनाने में मदद मिलती है। तो आप भी याद करिए, क्या पता जब आप स्कूल में हो तो आपकी भी कुछ ऐसी क्रिएटिविटी हो, आपने भी कोई अच्छा कविता लिखी हो, कोई अच्छी ड्राइंग बनाई हो, तो उसको भी आपके जो क्लासरूम में या जो मेन रिसेप्शन के पास जो आ, इस तरह का bulletinboard है वहाँ पे पेस्ट किया गया हो, ठीक है, तो इससे आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा, यार मेरा काम यहाँ पर है। और अक्सर जब बोर्ड डेकोरेशन जब इस तरह की कंपटीशन होता था या क्लब एक्टिविटीज़ या हाउस की जो एक्टिविटीज़ होती थी तो उसमें भी आपने बोर्ड को डेकोरेट किया होगा। तो इससे क्या है कि बच्चों की, बच्चों का ना केवल मोटिवेशन मिलता है बल्कि बच्चों की जो क्रिएटिविटी है वो भी डेवलप होती है। अक्सर आपने बुलेटिन जो बोर्ड है इस तरह के, उनके बॉर्डर आपने भी बनाए होंगे, ठीक है, आपके टीचर्स ने सिखाया होगा कि किस तरह से बॉर्डर बनाते हैं, किस तरह से बोर्ड को डेकोरेट करते हैं। तो आपकी जो अंदर की जो क्रिएटिविटी है वो डेवलप होती है। और कहीं पे भी किसी स्कूल में हम जाते हैं, किसी कॉलेज में जाते हैं, तो अक्सर सामने इस तरह के जो bulletinboard है हम उसको सबसे पहले देखते हैं। तो वहाँ से ही उस पर किस तरह का काम है तो उससे हमें पता चलता है यार ये स्कूल कैसा है, कॉलेज कैसा है, यहाँ के टीचर कैसे हैं, यहाँ के बच्चे कैसे हैं। तो अक्सर ये bulletinboard ही हमें काफ़ी कुछ बता देते हैं। तो इस वीडियो में हमने बात की field trip की बात की, bulletinboard की बात की, और इसका जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें हम सोशल साइंस क्लब की बात करेंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।